काफ़ी दिनों से आ, मतलब देख रही हूँ ऑब्ज़र्व कर रही हूँ। जिस तरह से मेरा जो कैरेक्टर लिखा गया है और जो है कैरेक्टर बिल्कुल लोग पसंद नहीं करते हैं इस कैरेक्टर को। आप क्यों ऐसा बर्ताव करती है उनके साथ? वो तो इतने अच्छे हैं। तो लेकिन ये होता है कि जब तक कोई बुरा व्यवहार ना करे तो अच्छा ही बाहर नहीं इसलिए मैं ऐसा समझती हूँ कि अगर ये नेगेटिव कैरेक्टर है तो कोई कुछ पॉजिटिव चीज़ निकालने के लिए ये सारी नेगेटिविटी है। और ऐसा है लोगों को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है लेकिन मैं कैरेक्टर कर रही हूँ। मेरा कोई दोष नहीं है इसमें। सर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी के बारे में हम जितना पढ़े जितना कहे उतना कम है। उन्होंने हमारे राष्ट्र का संविधान रचा है और ये ऐसी एक चीज़ है जिसके बलबूते हमारा देश चल रहा है जिसकी बहुत ज़रूरत थी कुछ वक्त पहले। और जो आ, सारी चीज़ें बाबा साहेब के परिवार ने और उन्होंने सही है ये सारी चीज़ें अब तक होती रहती अगर वो संविधान नहीं रचते।
हम्म।
अगर उनमें वो एबिलिटी नहीं होती। एक तो ऐसा इंसान बना जिसने पूरा देश पलट के रख दिया पूरा जग पूरा जग में जो अभी चल रहा है उसका एक बुनियाद एक रखी गई है जो बाबा साहेब जी ने एक बुनियाद रखी जिसके बलबूते हमारा देश चल पा रहा है।
क्या बात। हम्म।
और ये बहुत ज़रूरत थी उस वक्त की क्योंकि जब अब हम जो सीरियल कर रहे हैं उसके ज़रिए मतलब थोड़ा पढ़ा भी है हमने और अभी जो हम कर रहे हैं उसके ज़रिए हमें पता चलता है कि कितनी तकलीफ़ें सहनी पड़ी उन्हें। एक सादी चीज़ के लिए एक शिक्षा के लिए इतनी तकलीफ़ें सहनी पड़े इंसान को ये तो अभी हम हमें पता भी नहीं है ये सारी चीज़ें क्योंकि हम इतना इतनी बातें हमारे लिए सहज हो गई है तब नहीं थी इतनी सहज बातें।
हम्म।
और मुझे लगता है कि जो उन्होंने किया है वो कोई नहीं कर सकता, ऐसी चीज़ कोई भी नहीं कर सकता है।
कोई नहीं कर सकता।
इतना वो इंसान डेडिकेटेडली अपने अपने लोगों के लिए लड़ा, अपने देश के लिए और बहुत बड़ी बात है, बहुत महान वो महामानव है मैं तो कहूँगी, जिन्होंने इतनी बड़ी चीज़ दुनिया हमारे देश में लाई कि संविधान रचा उन्होंने और इस वजह से आज हम सब इतने सहज तरीके से जी पा रहे हैं। विचारों को उतना ही सराहते हैं, उतना ही सम्मान देते हैं और ये तो कैरेक्टर है जो मैं प्ले कर रही हूँ, लेकिन बाबा साहेब जी का ओहदा मुझे भी पता है क्या है और मैं रिस्पेक्ट करती हूँ उनकी बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमारे घर परिवार में भी बहुत इस चीज़ को माना जाता है, क्योंकि मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगी स्पेशली जब मेरी मैं मैरिड हूँ हमारी जब शादी हुई थी तो मेरे ससुराल में आ, हम बहुत ही अलग विचारों के लोग हैं। तो मेरे पति और मैं स्टेज पर जब चढ़े तो हम संविधान लेकर चढ़े थे। हमने एक ऐसा एक ऐसा विवाह किया कि जहाँ हम लोगों को बताना चाहते थे कि किस चीज़ की ज़रूरत है समाज में। ये नहीं कि आप हमें गिफ्ट्स दीजिए, ये नहीं कि आप हमें तोहफे लाकर दीजिए और बुके लाकर दीजिए, लेकिन हम दोनों संविधान लेकर स्टेज पर चढ़े और हमारे रिसेप्शन के गेट के बाहर हमने एक बुक स्टॉल लगाया था, जहाँ पे बहुत महान महान लोगों की किताबें रखी थी कि आपको अगर गिफ्ट देना ही है हमें तो प्लीज़ वहाँ से किताब खरीदिए और हमें दीजिए। ये बात बिल्कुल मैं बताना चाहती थी। <laughs> बहुत अच्छा लगता है जब हम इस सीरियल का ये किरदार हम मैं निभा रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं उनके ज़िंदगी का थोड़ा सा पार्ट तो जी पा रही हूँ, मैं उसका पार्ट हो पा रही हूँ, कहीं ना कहीं मैं उसके पात्र बन पा रही हूँ, मुझे अच्छा लगता है।
हाँ। और
अगर आप हमारी सीरियल देखें, मैं श्रोताओं से भी कहूँगी कि अगर वो सीरियल देखते हैं तो उन्हें एक एक कैरेक्टर ऐसा लगेगा कि ये ऐसा ही होगा, ये वही, उनको लगेगा कि वो काल में जा रहे हैं वो, ये नहीं कि अभी शूट करके ये दिखा रहे हैं, क्योंकि इतना जीते हैं हम उस कैरेक्टर्स को, बहुत दिल से निभाने की कोशिश करते हैं ताकि आप तक वो सच्चाई आए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
Thank you so much. और मेरी तरफ से आप सभी को डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की इस जयंती पर बहुत बहुत मंगल कामनाएं। जय भीम।